कवी और लेखक हरिवन शुराय बच्चन की आज पुनेति थी है 27 नवंबर 1907 को उत्तर प्रदेश के इलाहबाद में जन्म हुआ बाल्ले काल में बच्चन कहे कर उन्हें पुकारा जाता था 1926 में 14 वर्ष की श्यामा बच्चन से विवाह हुआ 1936 में श्यामा बच्चन की टीबी की कारण मृत्ती हो गई 1941 में हरिवन शुराय ने पंजाब की तेजी सूरी से विवाह किया कई वर्षों तक इलाहबाद में अंग्रेजी विभाग में प्रध्यापक रहे भारत के लोगक्रिय कवियों में हरिवन शुराय का नाम शामिल है 1935 में प्रकाशित पहला काव्य संग्रहे माना जाता मधुशाला मधुशाला के प्रकाशन के बाद साहित्य जगत में अमिट छाप छोड़ी मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश को कहा गया हलाबाद एकांत आत्म केंद्रत कवी थे हरिवन शुराय बच्चन कृती मधुशाला के लिए अधित प्रसिद्धी मिली अभिनेता अमिताब बच्चन के पिता थे हरिवन शुराय बच्चन बच्चन को साहित्य अकादमी पुरुसकार से सम्मानित किया गया 1968 में कृती दो चट्टानों के लिए सम्मानित किया गया बिर्ला फाउंडेशन ने आत्मकथा के लिए सरस्वती सम्मान दिया 1976 में हरिवन श्राइब बच्चन को पद्मभूशन से सम्मानित किया गया 18 जन्वरी 2003 को हरिवन श्राइब बच्चन का निधन हो गया